हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पर आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। डियर, आज का जो वीडियो है ये Candle Wax Reading है। ये मैं देखना चाहती हूँ कि आपके पार्टनर पूरी रात आपके लिए क्या फील करने वाले हैं, जो नो कांटेक्ट में है और जो कांटेक्ट में है, सबके लिए वीडियो है। ये मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो वीडियो को पॉजिटिव होकर सुनिए और ध्यान से सुनिए। ये कलेक्टिव रीडिंग है, जितना रेजोनेट करता रखिए, नहीं करता छोड़ दीजिए, बट आप लोग पॉजिटिव रहिए और लाइफ में आगे बढ़िए डियर। अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाते जाइए डियर। तो चलिए, आपके पर्सन आपको लेकर क्या फील करने वाले हैं, पूरी रात क्या सोच रहे हैं, चलिए क्या <clears throat> आपको मैसेज देना चाहते हैं। तो यूनिवर्स एंजल्स प्लीज गाइड कीजिएगा, डिवाइन गाइड कीजिएगा। मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स क्या है, पूरी रात मेरे व्यूवर्स के लिए क्या फील करने वाले हैं, तो गाइड कीजिएगा divine angels, spirit guide, all archangels. Dear यहाँ डिस्टेंस मुझे दिखा। डियर मुझे यहाँ लग रहा है कि आपके पर्सन आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, दिल से उनकी मतलब एक आरजू है, मतलब ये दिल से इन्हें आरजू हो रही है कि ये आपसे कनेक्ट करे, कांटेक्ट करे, कम्युनिकेट करें। ऐसी एनर्जी आपके पर्सन की है। ये इनके दिल और दिमाग में कुछ सवाल चलने वाले हैं पूरी रात, ठीक है। स्पाई आपको करने वाले हैं कि आप क्या कर रहे हो, कहाँ हो, कहाँ बिजी हो, ठीक है। ये आपको पूरी रात स्पाई करने वाले हैं, ठीक है। और आज उनके सपने में भी आप जाने वाले हो और कुछ मेरे व्यूवर्स के भी पर्सन सपने में आने वाले हैं, लेकिन मुझे ऐसी एनर्जी लग रही है। लेकिन आप सोने की कोशिश करोगे, लेकिन बहुत उम्मीद होगी आपको अपने पार्टनर की कि आपको वो कॉल मैसेज कर दें। मेरे व्यूवर्स की एनर्जी होगी। डियर इस इंसान के दिल और दिमाग कुछ ना कुछ चल रहे हैं, इन्हें अंदर से तकलीफ हो रही है डियर। ये अंदर पेन में कुछ ना कुछ इनके साथ हुआ है डियर, कुछ टावर मोमेंट आया है, कुछ प्रॉब्लम्स इनके लाइफ में आई है और ये कहीं ना कहीं इनको अंदर से एक अंदर से टूटा हुआ बेचैनी या फिर उन्हें डर लग रहा है डियर कि आपने उनसे मूव ऑन तो नहीं कर दिया। कंफ्यूजन की अभी भी एनर्जी है, तकलीफ हो रही है, लेकिन ये फ्रेश, एकदम से फ्रेश स्टार्ट चाहते हैं इस रिश्ते में डियर।
कंफ्यूज ज़रूर है एक्शन को लेकर, बात करने का दिल कर रहा है, खुद को कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन इनको आपके लिए बहुत ट्रू फीलिंग्स है। आपके साथ उनको न्यू स्टार्ट करना है, रोमांस करना है, थोड़ा आपके करीब आना है और आपको उनको आमने सामने से देखना भी है। ये आपके पार्टनर सोच रहे हैं, करवटे बदले हैं पूरी रात डियर, उठ उठ कर आपकी फ़ोटो को देखना, स्पाइक करना, फिर सो जाना, नींद नहीं आना, ये आपके पर्सन की एनर्जी है डियर। लेकिन मिस आप एक दूसरे को कर रहे हो, लेकिन यहाँ एनर्जी है कि आप कॉल करो, वो आपसे उम्मीद किए हैं, आप उनसे उम्मीद करके बैठे हो, लेकिन आप डरते हो कि वो रिस्पॉन्स देंगे या नहीं देंगे, कॉल मेरा उठाएँगे या नहीं उठाएँगे, क्योंकि कुछ व्यूअर्स को ब्लॉक कर दिया गया है, ठीक है। लेकिन फिर भी आपके पर्सन स्पाइक कर रहे हैं, उन्हें गलतियों का एहसास हो रहा है। क्या मैंने ब्लॉक करके गलती किया या सही किया? नहीं नहीं, मुझे अनब्लॉक कर देना चाहिए। ऐसी एनर्जी में आपके पर्सन है, लेकिन दूसरे नंबर से फेक आईडी से आपको बहुत ज्यादा स्पाइक कर रहे हैं डियर। फेक आईडी से टैक्स भी कर सकते हैं, सोशल मीडिया पे चेक भी कर रहे हैं आपको बहुत ज्यादा। आपको बिल्कुल मन नहीं लग रहा, दिल नहीं लग रहा आपके पर्सन को लेकर, आप किसी तरह मैनिफेस्ट कर रहे हो और ये बेचैनी आपके पर्सन की तरफ जा रही है, जो कि आपके लिए बहुत ही ये ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि न्यू स्टार्ट कैसे किया जाए, लेकिन इन्हें भी डर है डियर। आपने मूव ऑन तो नहीं कर दिया। दिल ही दिल में ये कह रहे यू आर माई वर्ल्ड, मतलब ये दिल से कहते हैं मेरी पूरी दुनिया हो, लेकिन क्यों मेरे साथ ऐसा हो रहा है, क्यों दुनिया बढ़ी मुझे भी नहीं पता, मैं तुम्हें प्यार करता हूं या करती हूं। लेकिन इस इंसान की कुछ ना कुछ लाइफ में ऐसी घटी है डियर, ठीक है, ऐसी एनर्जी है, कुछ ना कुछ इन्हें इनके साथ हुआ कि इन्हें अभी तकलीफ भी हो रही है डियर, और इनके साथ भी कोई चीट किया है या फिर इनके साथ धोखा हुआ है, क्योंकि आपके साथ इन्होंने धोखा किया है डियर, ठीक है। कुछ टाइम में मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के साथ भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। कुछ के साथ तो हो गया डियर, लेकिन आपके जो आँसू हैं, जो दर्द है, जो तकलीफ आपको हो रही है, वो आपके पर्सन को भी हो रही है। कुछ के पर्सन आपको अभी भी ईगो दिखा रहे हैं, दूर भाग रहे हैं, तो आने वाले टाइम में उनके ऊपर भी टावर मोमेंट आने ही वाला है डियर। उन्हें एहसास होने वाला कि आप हो कौन, और अचानक से आपके तरफ ये कॉल मैसेज करेंगे, अचानक से आपके तरफ कम्युनिकेट करेंगे डियर, क्योंकि ये खुद को रोक रहे, बेचैन है, तड़प रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं। देखिए कंफ्यूज बहुत ही है इंसान, इतना कंफ्यूज खुद के लिए। देखिए आपके लिए, इस रिश्ते के लिए उनके पास टाइम नहीं है, ठीक है, औरों के लिए इनके पास टाइम है, फैमिली है, पेरेंट्स है, फ्रेंड है, सोसाइटी है। यहाँ मैं देख रही हूँ कि इनके लिए टाइम इनको होता है, बट आपके लिए इनके पास टाइम नहीं होता है।
मनी पर बहुत फोकस है, इनको मनी बहुत चाहिए लाइफ में। देखिए डियर, यहाँ पे ये मनी के ऊपर फोकस बहुत है, जबकि इनके पास एक और मैं देख रही हूँ इनमें एनर्जी है कि मनी के ऊपर फोकस के साथ साथ कुछ के पार्टनर ना देखिए उनके पास होते हुए भी ये दूसरों के जैसे होता है ना उ, उसके पास बहुत मनी है, बहुत पैसा है, तो उतना मुझे भी होना चाहिए, मतलब रिलेशनशिप में थोड़ा कम ध्यान दे रहे हैं और फाइनेंस पर ज्यादा फोकस कर रहे हैं। यहाँ पे अट्रैक्शन है, आपकी एनर्जी लेना है, आपसे प्यार करना है, क्योंकि आप उन्हें हील करते हो, आपके साथ उन्हें एक एहसास होता है। ये पूरी रात सोचेंगे डियर, कंफ्यूज रहेंगे एक्शन को लेकर, लेकिन यहाँ आपको लेकर कहीं ना कहीं बहुत सपने देख रहे हैं, ऐसे मिलना, ऐसे बात करना, ऐसे मनाना है, क्या करूं, कैसे डिसीजन लूं, कैसे आपकी तरफ बढ़ूं, ऐसे आपके पर्सन सोच रहे हैं। कंफ्यूजन बहुत ज्यादा एक्शन को लेकर डियर, लेकिन ये दिल से एक न्यू स्टार्ट चाहते हैं फ्रेश, ताकि आगे ये रिलेशनशिप अच्छा चलता रहे, मतलब दोनों में बात होता रहे, एक दूसरे से कम्युनिकेट होता रहे। देखिए यहाँ ये बिल्कुल अभी अकेला सा महसूस नहीं होता है, जैसे अब मेरे साथ देखिए फैमिली भी है, सब कुछ है, फिर भी एक अकेलापन है, सब कुछ है इनके पास, लेकिन एक अकेलापन है जहां आप नहीं हो, एक अधूरापन है जो पूरा आप करते हो। ये झूठ तो हंड्रेड परसेंट आपसे बोला है, लेकिन आज भी ये आपसे बातें छुपाएंगे डियर, कुछ भी शेयर नहीं करेंगे। हाँ, झूठ के नकाब पहनकर आपको बोलेंगे देखो मेरे साथ ऐसे हो रहा है, वैसे हो रहा है, ये आपको कह सकते हैं, लेकिन अभी भी इनके दिमाग में उतार चढ़ाव है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ अट्रैक्शन है, आपसे फिजिकल होना चाहते हैं, बस ये प्लानिंग कर रहे हैं। और कुछ व्यूअर्स के पार्टनर जो हैं आपको मैरिज के लिए प्रपोज करना चाहते हैं, बट वो पेरेंट्स को नहीं बना पा रहे हैं, इसलिए आपसे कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं डियर। आप बहुत ही स्ट्रांग पर्सन हो मेरे व्यूअर्स, बहुत ही स्ट्रांग पर्सन हो। आप अपने लाइफ में आगे बढ़ना सीख लिया है, खुद को बैलेंस करना सीख लिया है, और कहीं ना कहीं इस वजह से आपके पर्सन अब ये खुद ही अंदर अंदर टूट रहे हैं कि आप अपने लाइफ में आगे बढ़ गए हो। आपकी विल पावर को वो जानते हैं कि आप कितने स्ट्रांग हो, तो ये जानते हैं। अगर आप जिद पे आ जाते हो तो आप जिद्दी भी बन जाते हो, जब आप इमोशनल हो जाते हो तो इमोशनल भी हो जाते हो। ये आपके पर्सन आपको पूरी तरह जानते हैं, लेकिन आपके गुस्सा को भी ये जानते हैं कि आप गुस्सा करते हो तो आप किसी को नहीं समझते हो, और इस वजह से आपके पर्सन आपसे डरते हैं, क्योंकि आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, क्योंकि आप सवाल जवाब करो, क्यों आए, क्यों आई, तुमको सिर्फ मतलब था, मतलब के लिए आए हो, तुमको यही चाहिए था, तुमको यही चाहिए था। और इस वजह से आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं हर्ट पहुंचता है, लगता है मुझे कोई ऐसे कैसे बोल सकता है। और इस वजह से पूरी रात इन्होंने प्लानिंग की है डियर, ठीक है। क्या करूं, अगर मैं बात करता हूं तो फिर यही सुनने को मिलेगा, कमिटमेंट नहीं दे रहा हूं, दे रही हूं तो फिर यही सुनने को मिलेगा, तो मैं ये नहीं सुन सकता हूं। जबकि ये सोच रहे हैं, लेकिन एक्शन ले या ना ले, कंफ्यूजन की बहुत एनर्जी है।
डियर देखिए, यहाँ पे मैं देख रही फैमिली बनाना तो चाहते हैं कुछ, इसलिए पेरेंट्स को लेकर आए, फैमिली तो बनाना चाहते हैं आपके पार्टनर, ठीक है, आपके साथ, लेकिन आपको फेस नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि अभी वो कमिटमेंट देंगे नहीं तो ये फेस नहीं कर पा रहे हैं और ये न्यू स्टार्ट चाहते हैं। देखिए डियर, जैसे जैसे रात होती है फीलिंग्स इसकी बहुत बढ़ती है आपको लेकर, जबकि ये टाइम स्पेंड कुछ के व्यूअर्स के पार्टनर कहीं ना कहीं दोस्तों, संगी साथी, न्यू फ्रेंड के साथ ये टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी आपकी यादें कहीं ना कहीं उन्हें आपकी तरफ खींचती है और वो फिर आपको स्पाइक करते हैं। कितना भी ये फ्लर्टिंग कर लें, यादें तो आप ही की आती है, बेचैनी तो आप ही की वजह से होती है। <clears throat> लेकिन आप बहुत स्ट्रांग पर्सन हो, ये मैं आपकी जो है एनर्जी देख रही हूँ, मेरे व्यूअर्स की बहुत ही स्ट्रांग एनर्जी है, क्योंकि आपके पर्सन की एनर्जी में उतार चढ़ाव, कभी एक्शन चाहते हैं, ये कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं डियर, ये चाहते हैं, पेरेंट्स से डरते हैं, ठीक है, थर्ड पार्टी से डरते हैं, जो भी थर्ड पार्टी उनसे डरते हैं, सोसाइटी से डर है, कुछ की फाइनेंस की प्रॉब्लम है, ये अपनी अच्छी स्टेबिलिटी चाहते हैं, कुछ के पार्टनर के पास पैसा होते हुए भी सोसाइटी से डर है, फैमिली इशू है, बच्चे हैं, मैरिड हैं, तो इस वजह से आपके पर्सन खुद को रोक रहे हैं, लेकिन ये आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं क्योंकि यहाँ आपके पास आना चाहते हैं, चार्ज होना चाहते हैं, आपसे एनर्जी चुराना चाहते हैं कुछ के पार्टनर, और कुछ समय के लिए अपने आप को चार्ज कर कर काम पर फोकस करना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि आप उनकी वर्ल्ड हो, आप उनकी लकी हो, आप उनकी सब कुछ हो, तो आपके पास आने से उनकी लाइफ में बहुत अच्छे चेंजेस आते हैं, पॉजिटिव चेंजेस आते हैं। लेकिन ये कहीं ना कहीं मैं देख रही हूँ कि आप भी मेरे व्यूवर्स, आप भी दो चॉइस में हो, हो सकता है मेरे कुछ व्यूवर्स का दो चॉइस हो जहां आप कंफ्यूज हो, ठीक है, लेकिन अपने पार्टनर को आप नहीं भुला पा रहे हो, आप मैनिफेस्ट कर रहे हो। कुछ लोग टेलीपैथी कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि बहुत सारे व्यूवर्स ने आपने दुआओं में बहुत कुछ मांगा है, आपकी कुछ इच्छा है जो गॉड से आपने मांगा है, तो डियर अगर आपकी इच्छा पूर्ण होती है, कुछ दुआ कबूल हुई होगी, तो आप जाकर जहां भी आपने इच्छा, आपकी जो भी इच्छाएं मांगी हो अगर वो पूर्ण हो गई हो, तो फिर आप जाकर मंदिर टेम्पल में आप कुछ चढ़ावा चढ़ा सकते हो डियर। मेरी ऐसी इंट्यूशन आई, ठीक है, आपने भूला तो नहीं है कुछ मन्नतें, अगर मन्नत मांगा है और पूरा नहीं हुआ है तो उसको पूरा कीजिए डियर, क्योंकि ये भी ब्लॉकेज होती है, ठीक है। देखिए किसी के पार्टनर आके प्यार जता सकते हैं, ऐसी एनर्जी, वो अचानक से आएंगे डियर, ठीक है, ये अचानक से आपकी तरफ बढ़ेंगे, ठीक है।
देखिए, जैसे जैसे अगर रात होती है तो आपको बहुत ज़्यादा स्पाइक करते हैं। सोशल मीडिया पे भी आपको फेक आईडी से बहुत ज़्यादा हो सकता है टैक्स भी कर रहे हैं, स्पाई भी कर रहे हैं डियर, ठीक है। हो सकता है आपको स्टेटस में अनब्लॉक किया हो तो स्टेटस में कुछ ऐसा लगा रहे हो कि आप फील करो कि आपको झुक नहीं रहे हैं, झुका नहीं रहे हैं, ईगो उनका, ईगो को ठेस पहुंचेगा। लेकिन हो सकता है मेरे कुछ व्यूवर्स के साथ उनका कुछ ना कुछ ऐसा मैसेज अपने स्टेटस में लगा रहे हैं कि आप उन्हें देखो, फील करो कि मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूं, मैं तुम्हें कितना चाहता हूं। फिर आप उनसे बात करो इमोशनल होकर, ये आपके पर्सन चाहते हैं। कुछ लोगों को ब्लॉक करके रखा है क्योंकि अभी वो अवेकनिंग से गुजर रहे हैं, परेशान हैं और आपको बहुत ज्यादा स्पाइक कर रहे हैं और दर्द में है, तकलीफ में है डियर, ठीक है। प्लानिंग कर रहे हैं लेकिन कंफ्यूजन बहुत है, पेरेंट्स को मनाना चाहते हैं, कर नहीं पा रहे हैं, डर भी है। और कुछ के पार्टनर सोसाइटी, समाज, फैमिली, बच्चे को लेकर बहुत ज्यादा सोचते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि आपकी एनर्जी न मिलने से, आपसे बात न होने से फाइटिंग भी हो रही है डियर, फैमिली के साथ दूरियां बढ़ रही है, ठीक है। कभी-कभी आपके पार्टनर, कभी-कभी आपके पार्टनर डियर, मुझे लग रहा है यहाँ पे एनर्जी, कभी-कभी आपके पार्टनर ना अगर थर्ड पार्टी के साथ हैं तो कभी-कभी मुझे लग रहा है कि आपका ये नाम भी लेते हैं डियर नींद में। हाल में ही कुछ ऐसा हुआ है डियर, इनके साथ आपका नाम लिया गया है, ठीक है। अगर ये किसी थर्ड पार्टी या मैरिड कुछ भी है डियर, तो मुझे लग रहा है कि अभी देखिए डियर, मैं यहाँ दिखा रही हूँ आपको एक चीज। देखिए, एक तो अकेलापन भी है, बिल्कुल अकेले हैं आपके पर्सन, ठीक है। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे हो सकता है कि आपके, आपको बहुत ज्यादा इमेजिन करने वाले हैं आज रात में, ठीक है। उनको लग रहा है कि आपको वो किस कर रहे हैं, प्यार कर रहे हैं, हक कर रहे हैं, आपको बाहों में ले रहे हैं, करवटें बदल रहे हैं, ये एनर्जी आ रही है। देखिए आप दो हक किए हुए हैं, तो इसी एनर्जी में कुछ ना कुछ आपके पर्सन के साथ हाल में कुछ हुआ है। अगर थर्ड पार्टी के साथ है, अगर मैरिड भी हैं, उसके साथ रह रहे हैं, तो गलती से आपका नाम निकला जिससे ये फाइटिंग हुई है। अभी अकेलापन है और मैं ये दिखाना चाहती हूँ, और ये आपके साथ इस एनर्जी में आना चाहते हैं। देखिए एक कपल, एक डॉल है, डॉल के साथ ये इंसान हक कर रहा है, प्यार कर रहा है, ठीक है। तो ये एनर्जी में आपके साथ आपको दिख रहा होगा डियर, ये दिख रहा। तो ये इंसान आपसे प्यार करना चाहते हैं, हक करना चाहते हैं, आपके करीब आना चाहते हैं, तो रोमांटिक फीलिंग्स भी है, लेकिन थर्ड पार्टी के वजह से कुछ फाइटिंग हुई है आपके वजह से डियर, या फिर आपका नाम लिया है, इमेजिन किया है, कुछ भी किया है, हाल में कुछ ना कुछ इनके साथ हुआ है जिससे इन्हें तकलीफ हो रही है। और आप कोई थर्ड पार्टी है डियर जो आपके बारे में जानता है, जानती है, मैरिड हो, लेकिन बहुत चालाक है, आप पर नजर गड़ाए रखी हुई है, रखा हुआ है कि आप क्या करते हो, और आपसे बहुत जेलेसी फील वो कर रहा है या कर रही है। कुछ व्यूअर्स के पार्टनर के थर्ड पार्टी है, आपको जानते हैं और आपको लेकर बहुत ज्यादा गुस्से की एनर्जी। कुछ व्यूअर्स के पार्टनर के थर्ड पार्टी जो भी हैं आपके ऊपर बहुत नजर रखे हो, गुस्से की एनर्जी है, लेकिन उसका बस नहीं चल रहा है, लेकिन दिमाग उसका बहुत चल रहा है। इस थर्ड पार्टी का दिमाग बहुत चल रहा है आपको लेकर, ठीक है। हो सकता है सोसाइटी में, समाज में, आपके फ्रेंड सर्किल में कहीं ना कहीं ये कुछ ना कुछ ये आपकी शिकायत भी की है और कहीं आपके खिलाफ कहीं कुछ बोला भी है जिसे कुछ लोगों को पता चल रहा है, तो आपके बारे में कुछ ना कुछ वो लोग निगेटिव सोच रहे हैं जो आपके भी वो जाने पहचाने लोग हैं, ठीक है। आपके आसपास कुछ ऐसे लोग हैं जो निगेटिव हैं, ठीक है, और कुछ ना कुछ आपके खिलाफ वो बातें करते हैं, ठीक है, आपको अच्छा नहीं बोलते हैं, लेकिन आपके पर्सन के कान में भी कुछ बातें जाती है, बट उस समय तक आपके पर्सन शक करते हैं, फिर बाद में आपके प्यार दिए हुए प्यार को, पैम्पर को कहीं ना कहीं वो विश्वास करते हैं और ये सोचते हैं डियर कि आप ऐसा नहीं कर सकते हो, फिर बहुत ज्यादा विश्वास करने लगते हैं और आपको फील करने लगते हैं डियर। तो ये एनर्जी आपके पर्सन की है और थर्ड पार्टी की भी आई है डियर, लेकिन आपको अपने ऊपर फोकस रहना है, थर्ड पार्टी को let go करो, अपने ऊपर काम करो। शाम में मैंने जो वीडियो डाला था डियर उसको आप फॉलो करो। जब भी आपको गुस्सा कुछ भी आता है, कोई भी निगेटिव थॉट्स आते हैं, तो प्लीज छोटी सी वीडियो है डियर, आप लोग देख लिया कीजिए। गुस्से की एनर्जी को उसको जलाकर बर्न कर कर उसको फ्लश में दबा दीजिए, ठीक है। ये रोज फोर्टी डे कीजिए, मैंने आज शाम में वीडियो डाला था, उसको आप फॉलो कीजिए, ठीक है। फोकस रहेंगे तभी तो वो कोई काम आप आगे कर पाओगे, ठीक है। तो ये एनर्जी निकल कर आई है डियर, ठीक है। मैं देख लेती हूँ, देखिए आपके लिए फूल तो खिल रहे हैं, अकेलापन है डियर, फूल खिल रहे हैं, देख रहे हो आप, आपके लिए फूल ही फूल खिल रहे हैं, क्योंकि एनर्जी लेनी है, प्यार करना है, अट्रैक्शन बहुत है, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, बहुत अकेलापन है, आपको बाहों में लेना चाहते हैं। देख लीजिए डियर, यहाँ की एनर्जी देखिए, यहाँ अकेलापन है, आपको प्यार करना चाहते हैं, बाहों में लेना चाहते हैं, आपको दिख रहा है। देखो डियर, ऊपर देखो अकेलापन है और एक दूसरे से आप मिल रहे हो। इमेजिन आपको आपके पर्सन आज बहुत करने वाले हैं पूरी रात। अगर कॉल मैसेज नहीं आता है तो आपकी यादों में, आपकी बातों का, आपके फोटो देखकर, करवटें बदलकर आपको बहुत इमेजिन करने वाले हैं, आपको मिस करने वाले हैं और आपको मतलब बाहर दूर से ही आपको फीलिंग सेंड करने वाले हैं। लेकिन ये खुद को कंट्रोल भी कर रहे हैं, कंफ्यूजन भी है, क्योंकि थर्ड पार्टी प्रॉब्लम बहुत स्ट्रांग हो गई है, कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो आपको पॉजिटिव रहना, अपनी हीलिंग पर काम करना, अपने पर्सन के लिए अच्छी वाइब्रेशन सेंड करना, ठीक है। गुस्सा नहीं सेंड करना है, ठीक है। गुस्सा आता है तो वो मैंने जो शाम में डाला वीडियो, गुस्से पे कंट्रोल कैसे किया जाता है, बस उसको आप करते जाओ, फोकस उधर रहेगा, माइंड बिल्कुल कूल रहेगा, है ना। तो पॉजिटिव रहना है। तो साइन भी मुझे दिख रहा था डियर, साइन तो मुझे, मैं ना नेम लेटेस्ट बता देती हूँ डियर, ठीक है। भी मुझे दिख रहे हैं, भी है, किसिंग एनर्जी बहुत है डियर, किसिंग एनर्जी बहुत है, किस किस किस, वी है, एम है, टी है, पी है, एल है, एम है, आर है, एन एल। बस ये साइन मुझे ज़्यादा स्ट्रांग दिख रही है, ठीक है? तो चलिए पॉजिटिव रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, अपने लाइफ में आगे बढ़ते रहिए, ठीक है डियर? और मुझसे पर्सनल सेशन लेना हो डियर तो मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए। ईमेल आईडी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होते हैं और सेशन के चार्ज होते हैं डियर। अगर मुझसे इंटरेस्टेड हो, इच्छुक हो डियर, तो आप मुझसे पर्सनल सेशन ले सकते हो। डायरेक्ट मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए डियर, ठीक है? तो वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने ऊपर ज्यादा फोकस करें, अपने हेल्थ का ध्यान दे दिए। God bless you, thank you.